Hello friends, welcome back to my channel Pratibha Bagiya. और आज मैं आ गई हूँ अपने गार्डन में और कुछ काम करने जा रही हूँ, तो मैं वही सब कुछ आपसे शेयर करने जा रही हूँ। और मैं जो कुछ भी करती हूँ अपने गार्डन में वो सब कुछ शेयर करना चाहती हूँ। और चलिए आज मैं क्या करने जा रही हूँ, कैसा आ, काम करने जा रही हूँ, वही आपसे शेयर करूँगी। और आज मैंने देखिए यहाँ पे कुछ प्लांटर रखे हैं, grow bags हैं, waste material के grow bags हैं। देखिए ये चावल का झोला है दस किलो वाला और पाँच केजी का जो सर्फ के पैकेट आते हैं ये वो पैकेट हैं। और इन्हीं सब में मैं एक फ्लावर प्लांट लगाने जा रही हूँ और वो प्लांट मैंने Cutting से तैयार किया हुआ है। यहाँ पे आप देख रहे होंगे ये गुलदावदी की Cutting है और ये मैंने देखिए नर्सरी के grow bag में लगाया हुआ है। और ये grow bags मैं फेंकती नहीं हूँ, इसमें Cutting लगाती हूँ। और ये नर्सरी से लाए हुए नहीं हैं पौधे, ये मैंने Cutting खुद से तैयार किए हुए थे। तो मेरे पास तीन से चार कलर है गुलदाउदी का और ये सफ़ेद कलर का गुलदाउदी खिलता है, तो ये मेरे पास नहीं था, तो मुझे कहीं से Cutting मिली हुई थी तो मैंने इसको लगाया है। और ये एक मई के महीने में मैंने इसकी Cutting को लगाया था। और आप जैसा कि देख रहे होंगे कि मैंने इसको किस में लगाया है, ये सेंड है जो कंस्ट्रक्शन में यूज़ होता है बालू। और कंस्ट्रक्शन में दो तरह का बालू यूज़ होता है, एक सफ़ेद होता है वो थोड़ा बारीक होता है और एक ये लाल वाला है ये थोड़ा मोटा होता है। इसमें cuttings बहुत अच्छी से चल जाती हैं और इसमें बहुत ही आसानी से, और cuttings वगैरह लगाने के लिए कोई खाद वगैरह देने की कोई भी ज़रूरत नहीं है, सिर्फ उसमें नमी थोड़ी बनी रहनी चाहिए। मिट्टी में भी आप लगा सकते हैं बिना खाद के। और मैंने तो केवल सेंड में लगाया हुआ है, सेंड में ही लगा के मैंने बहुत सारी cuttings को तैयार किया हुआ था। इसके पहले मैंने वीडियो शेयर किया हुआ था कि मैंने नर्सरी से कुछ cuttings वहाँ पे की गई थी और फेंका गया था, तो मैं वो cuttings ला के इसी तरह से बालू में ग्रो की हुई थी और उन सबों को रिपोर्ट किया था। ये देखिए ये Cutting से ही तैयार किया हुआ पौधा है, इसको भी मैंने रिपोर्ट किया हुआ है। और देखिए ये भी अलग तरह का कलर है, बस ये Cutting करके फेंका गया था तो मैं ले आई और इसी तरह से बालू में लगाने के बाद जब ये अच्छे से ग्रो हो गया तो मैंने इसको इसमें रिपोर्ट कर दिया है। और यहाँ देखिए यहाँ पे भी कुछ cuttings को मैंने उसी तरह से बालू में ही ग्रो करके फिर उसके बाद देखिए मैंने मिट्टी में यहाँ इस थर्माकोल बॉक्स में लगाया हुआ है। और ये देखिए कितने अच्छे से हेल्दी चल रही हैं और बहुत अच्छे से ग्रो कर गई हैं। बहुत छोटी छोटी सी cuttings मैंने लगाई थी और देखिए बहुत अच्छे से प्लांट्स तैयार हो गए हैं। इसी तरह से सेंड में ही मैंने गेंदे की Cutting लगाई हुई है।
ये देखिए यहाँ पे कुछ cuttings हैं, ये गेंदे की Cutting है और देखिए कितना अच्छे से चल रही है। और इसको भी मैंने देखिए बालू में ही लगाया हुआ है। इसको भी लगाते हुए मैंने वीडियो शेयर की हुई है, आप मेरे चैनल पर जाकर देख सकते हैं। बहुत ही इजी तरीके से मैंने इसको लगाया हुआ है बिना रूटिंग हार्मोन्स के, बिल्कुल देसी तरीका, एकदम घरेलू तरीके से मैंने इसको लगाया हुआ है। बालू में ही देखिए ये गुड़हल की Cutting को मैंने ग्रो किया था और देखिए कितना सुंदर, कितना हेल्दी प्लांट तैयार हुआ है। तो ये तैयार प्लांट्स का रिजल्ट मैं दिखाने जा रही हूँ आपको और फिर उसके बाद इसमें रिपॉट भी करूँगी। तो चलिए सबसे पहले हम मिट्टी को कोड़ लेते हैं और मिट्टी को मैंने तीन चार दिन पहले ही बना के भर दिया था और इसको थोड़ा थोड़ा सा पानी भी दे रही थी। और ये सारे देखिए मैंने जो सर्फ के पैकेट्स हैं इनको यूज़ किया है और इस तरह के पैकेट्स में मैंने देखिए इसके पहले टमाटर लगाया हुआ था। टमाटर इसी तरह से वेस्ट चीज़ों में ही मैंने बहुत सारी गार्डनिंग की है और मैंने गार्डनिंग की शुरुआत भी waste material से ही किया हुआ था। तो देखिए इस तरह से पहले मैं मिट्टी को खूब अच्छे से कोड़ ले रही हूँ। तो देखिए सारे जो grow bags हैं चारों में मैंने खूब अच्छे से कुड़ाई कर ली है और बीच में जगह बना लिया है। और अब चलिए आपको Cutting का रिजल्ट दिखाते हैं और फिर आगे की tips भी देंगे कि इन्हीं पौधों से और भी आप अभी प्लांट्स बना सकते हैं। तो सबसे पहले मैं एक पौधा निकाल के दिखा देती हूँ आपको और चाहूँ तो मैं पूरा रूट बॉल के साथ निकाल दूँ। ये देखिए, ये मैंने रूट बॉल को निकाल दिया है grow bag से और देखिए कितनी ज़बरदस्त रूटिंग हुई है। और इसमें से आप मैं ये दोनों पौधों को अलग करके लगाऊंगी और आपको पूरा रूट दिखाऊंगी। देखिए ये बिल्कुल आसान तरीके से मैंने लगाया हुआ था और ये रूटिंग देख के पता चल रहा है कि बहुत ही पुराना पौधा तो नहीं है, लेकिन Cutting से ही देखिए कितनी अच्छी रूट्स तैयार हो गई हैं। और इसको मैं इसमें लगाऊंगी। देखिए इस तरह से बिल्कुल सिंपल तरीके से कुछ नहीं करना है। इस तरह से मैं ये पौधों को लगा दूंगी और फिर जब ये पौधे अच्छी सी ग्रोथ लेंगे फिर उसके बाद मैं आपको आगे आगे बताती रहूंगी। और ये जब पौधे और अच्छी सी ग्रोथ ले लेंगे, थोड़े और बड़े होंगे तो हम इनकी पिंचिंग करेंगे और जो पिंचिंग वाला हिस्सा होगा उसको हम फेंकेंगे नहीं, उससे फिर नए पौधे तैयार करेंगे। देखिए ये कितने अच्छे से Cutting में देखिए रूट कितनी अच्छी रूट बनी हुई है। ये देखिए बहुत ही अच्छी रूटिंग हुई है और इस तरह से हम ये पौधों को लगा लेंगे और इनसे भी और पौधे तैयार करेंगे। तो जो हम जब इनकी पिंचिंग करेंगे तो उनसे पौधे तैयार करेंगे और ये अभी से हम चाहें तो और cuttings लगा सकते हैं। जैसे जैसे cuttings मुझे मिलती रहेंगी मैं लगाती रहूँगी और इसी तरह से मैं अपने गार्डन में फ्री के प्लांट्स तैयार कर लेती हूँ।
और अब मैं इसको निकालने जा रही हूँ। ये देखिए, इसमें भी कितनी अच्छी रूटिंग तैयार हुई है। और एक grow bag में मैंने तीन से चार cuttings लगाई थी और जिसमें से देखिए एक ये ख़राब हो गई है, इस वाले grow bag में जो लगा हुआ था। और देखिए तीन cuttings बहुत अच्छे से देखिए तीनों प्लांट्स, तीन प्लांट्स तैयार हो गए हैं। और ये देखिए एक एक करके मैं सबको लगा दे रही हूँ। और इस पॉट में मैं दो cuttings को लगाऊंगी क्योंकि मेरे पास जगह भी नहीं है। और इसी तरह से मैं अपने प्लांट्स को तैयार कर लूँगी और अच्छा सा पॉट दे दे रही हूँ। फिर उसके बाद जब ये अच्छे से पौधे तैयार हो जाएंगे और इस तरह से आप इनकी केयर करते रहेंगे तो हर साल आपको पौधे मिलते रहेंगे और आपका गार्डन पूरा फूलों से भर जाएगा। और इसके फूल एक बार खिलते हैं तो महीनों भर आपके गार्डन में पड़े रहते हैं और बहुत ही अधिक सुंदर लगते हैं। ये देखिए दो cuttings मैंने इस grow bag में लगा दी है और एक इसमें ले आई हूँ मैं लगाने के लिए। और अभी ये वाला grow bag बाकी है, इसको भी खाली कर लेते हैं। ये देखिए इसको भी मैंने खाली कर लिया है और देखिए इसमें भी दो cuttings तैयार हुई हैं। तो मैं ये दोनों को लगा दूंगी इसी में। इस इस पॉट में एक को लगा दे रही हूँ क्योंकि हर पॉट में दो दो हो जाएगा तो अच्छा है, जगह मिल जाएगी पौधों को। और अभी मैं इनको लगा के शेड एरिया में रखूंगी, डायरेक्ट धूप में नहीं रखूंगी, जहां छांव आती होगी वहीं पे रखूंगी ताकि ये पौधे कुमला न जाएं। जब अच्छे से सेट हो जाएंगे तब मैं इनको धूप में रखूंगी। और अभी बहुत ज़्यादा बारिश के पानी से इनको बचा के रखना है और जिससे कि ये पौधे गले ना। और इस तरह से अगर आप Cutting से पौधे तैयार कर लेते हैं तो एक पौधा तीस से चालीस रुपए का मिलता है। तो इस तरह से देखिए मैंने कितने पौधे तैयार कर लिए हैं, वो भी फ्री में। और देखिए इसमें दो पौधे हैं, इसमें एक है और सारे में दो दो है, केवल एक में एक है। तो बाकी सात पौधे मैंने तैयार किए हैं और वो भी बिल्कुल फ्री में Cutting से ही। तो देखिए और अब चलते चलते हैं, इनको पानी डालते हैं और इनकी अपडेट मैं आगे देती रहूँगी आपको। तो देखिए मैं पानी ले आई हूँ और सभी पौधों में दे दूंगी और फिर इसके बाद इनको शेड एरिया में रखूंगी। और अभी जो ये Cutting से बालू निकला हुआ है और ये grow bag खाली हुए हैं, इनसे मैं फिर से cuttings लगाऊंगी। अभी और भी मेरे पास पुराने पौधे हैं, उनसे Cutting बनाऊंगी और इसमें तैयार करूंगी ताकि और पौधे मेरे पास बन जाएं। तो चलिए उम्मीद करती हूँ कि आज की वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो ज़रा भी अच्छी लगी हो, ज़रा भी इंफॉर्मेटिव लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को Subscribe करें और कमेंट्स करके ज़रूर बताएं कि मेरी वीडियोस आपको कैसी लगती हैं। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye, thank you.